उसका solution क्योंकि viral infection होने से फैलते हुए रूखने के लिए क्या precaution लेना चाहिए उस पर ही ज़्यादातर काम करना होता है चामाशिडिया से फैलने वाले रूख है तो वो कहां रहते हैं जा रहते हैं वहाँ फैलते हैं उसके साथ लोग जा उसका सहस्तित्व बनता है एसे स्थीती में उसको कैसे वहाँ precaution ले क्या-क्या action करना चाहिए उसके लिए भी गाइडलाइन की गई है वो गाइडलाइन के थहत हम precaution ले सकते ताकि हम उससे बचे उसके लिए और कोई विशेश तो मेडिसीन होती नहीं है जो मेडिसीन है जनरल वहाँ जो मेडिकल आफिसर स्क्राइब करते हैं इसके लिए कोई मेडिसीन अभी तक नहीं हुई है क्या वो कंफर्म हो गए है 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 वो कंफर्म हो गए है